चलिए बढ़े चलते हैं हम अभी तक ये देख रहे थे कि अगर कोई liquid या container अगर horizontal direction में अगर accelerate कर रहा हूँ तो किस तरह से आपके accelerations है, sorry, किस तरह से pressure जो है liquid का कैसे vary करता है चलिए इसी बात को आगे बढ़ाते हैं और थोड़ा सा tough सा सवाल करता है, मैं पहले इस बात को बोलता हूँ कि बढ़ा सवाल थोड़ा सा tougher side का है but I will make sure कि आप लोग इस सवाल को भी बढ़िया तरीका से कर पाएं और थोड़ा सा time देना पड़ेगा आपको patience रखेगा, सवाल अच्छा है, हो सपना कि इसके बाहने हम बहुत सारे concept सीख पाएं, ठीक है, बचलेगा सुनिएगा, मैं इस सवाल के अंदर बढ़ा थोड़ी सी बातें जो हाँ जादा ही करूँगा ठीक है, और काफे time भी लग सकता है बट सीखने के लिए बढ़ा बहुत सारे बातें होंगे सुनिएगा, आपके पास बच्चो, एक cube है, cubicle container है as बढ़ा एस आपके पास एक cubicle container है ठीक है इस cubicle container के अंदर बड़ा पानी भरा पड़ा है पूरा fully filled है fully filled है जो liquid है उसके density rho है and completely filled completely filled मैं लेख भी देता हूँ कि it is completely filled ठीक है बच्चो और कुछ points लगते हैं बड़ा इसके अंदर मैं कुछ points ले रहा हूँ इसके अंदर मैं इस point को A कह रहा हूँ इस vertex को B कह रहा हूँ इसे C कह रहा हूँ ये D है उपर बड़ा E है ये F है ये G है और ये H ठीक है अच्चो ये बड़ा जो H है ना कौनसी बड़ा GH ये open है ये बड़ा open है GH वाले जो H है बड़ा ये open है ये बड़ा आपकी open है ठीक है और बाहर का जो pressure है बड़ा वो 0 है बाहर का जो pressure है वो आपका 0 है बाहर का pressure अगर 0 है तो obvious बात है कि यहाँ पर जो liquid contact में होगा उसका pressure भी 0 है बागी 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 यहाँ से closed है, सिर्फ फॉर सिर्फ यह वाले जो edge है यह edge open है चलिए, अब बाते करते है सबसे पहला सवाल सारा का सारा जो container है, बागी वो rest पे है सवाल के पहले part में rest पे है और आपको बताना है कि find pressure at points A B C D E F G and edge इन सारे के सारे points पर कितना कितना pressure हो बताईए बिल्कुल बताईए यह जो G और edge है अच्छा बड़ा एक बात मैं बोलने भूल किया कि इस cube की जो length है बड़ा वो L है, width L है height L है, सब L है of course with the cube है सबसे पहले जो G और edge वाले point है यह वाली edge तो बड़ा इस cube की open है तो open है तो इसका pressure वही हो जो बाहर का है और बाहर का pressure मुझे बोल रखा है 0 तो इन दोनों points तो pressure तो आ गया 0 तो आप बड़े आराम से ऐसा कह सकते हैं कि G point पर आपका pressure 0 आएगा और H पर भी बड़ा आपका pressure तो 0 आएगा पर हर जगर pressure same होना चाहिए बिल्कुल same होना चाहिए बड़ा same horizontal level पर अगर pressure same होना चाहिए तो इस कबड़ इस E पर और F पर भी pressure 0 होना चाहिए बिल्कुल तो इस E पर और F पर भी बड़ा आपका pressure जो आएगा वो 0 आएगा Fair enough अब यहां से अगर मैं L distance नीचे आऊँगा L distance अगर नीचे आऊँगा तो of course नीचे आने पर बड़ा pressure तो बड़ेगा कितना pressure बड़ेगा? रो इंटू G इंटू L तो of course बड़ा यहां का pressure अगर 0 है तो इस point का pressure होगा रो इंटू G इंटू L अगेन सारा का सरा container horizontal direction में accelerate मही कर रहा इस बात का यह अर्थ हुआ कि base के जितने भी point है उन सब points पर pressure सेम होना चाहिए and that pressure should be rho into G into L तो आपके तो चारो points है इन चारो points पर same pressure होगा and the pressure is going to be of course rho into G into L Very easy बहुत बड़ा आसांता सवाल पूछांता आपसे ठीक ड़ा अब अगला सवाल मैं आपसे पूछूं कि top से x distance नीचे यहाँ पर मैं आपके कुछ points ले लो इन में से किसी भी point पर pressure के पना होगा अब अब इस है very easy उपर वाले हर point पर pressure 0 है वहाँ से x distance नीचे pressure obvious बात आएगा row into g into x of course बड़ा कितना आएगा row into g into x इतना pressure आएगा अच्छी बात है बच्चों अब मेरा जो actual सवाल है यह दोड़ा मैं ऐसे आपको हलका फुलका used to करने के लिए में ते सारे सवाल दे रही है आगे चलते हैं बड़ा अब मेरा actual सवाल आपसे यह है कि आपको यह बताना है कि यह दो 6 faces हैं सब 6 faces कौन से? टॉप वाला face, bottom face 1, 2, 3, 4 cube की दो 6 faces हैं हर face पर कितना कितना force होगा आप बड़ा सिर्फ हो सिर्फ ही बताना है कि यह 6 faces पर कितना कितना force होगा तो बड़ा इस सवाल को हम चलिए अगले page अच्छा सवाल तो यह निकलते हैं अच्छा अगले page पर निकलते हैं बड़ा next find find force on each face of cube बड़ा cube के हर face पर कितना कितना force आएगा बताईए बिलकुल बताईएंगे सबसे पहले बड़ा bottom की बात कर लाते है बड़ा मेरे ख्याल से bottom जो था उसका नाम बड़ा के था? A, B, C, D ठीक है उसका नाम बड़ा आपके पास A, B, C, D इस bottom वाले हर point पर pressure सेम था the pressure was of course rho into G into L liquid जो होगा बड़ा उस पर force लगाएगा नीचे की तरफ और उस force की बड़ा value C भी होगी rho into G into L हर जिगा बड़ा pressure सेम multi-blog by area area is of course L square answer comes out to be rho G L cube हला की rho into L cube density into L cube L cube is volume तो आप कह सकते हैं कि इस force के जो value है ये mg के बड़ाबर है बड़ा किसके बड़ाबर है? mg के बड़ाबर है very easy सबसे उपर वाला face सबसे उपर वाला face का क्या नाम था बड़ा? E F G H, ठीक है जो सबसे उपर वाला face था उसके अगर बात करें हाँ, ठीक उसके अगर बात करें तो बड़ाबर ये वाला point आपका E था ये F था, ये G था, ये H था उपर वाले हर point पर pressure की value 0 थी उपर वाले point पर बड़ाबर pressure पर हर जगा value 0 थी तो obvious बात है कि इस face पर तो liquid किसी प्रकार का कोई force लगा ही नहीं रहा अलगा ही नहीं रहा आपको उसके उपर वाला face हो गया नीचे वाला face हो गया, एक, दो तीन, चार, ये face और बचें इन में से कोई साब भी एक निकाल लो सब पे वही answer आएगा सब पे वही answer आएगा, सब पे same answer क्यों आएगा बड़ा मैं दिखा दूँगा, तुम चिंता मत करना जैसे हैं बड़ा मैं एक दिखा दे लो बड़ा मैं एक ख्याल से ये A था ये D था ये बड़ा E था ये F इन में से कोई साब face लेता हो इस में से किसी भी face पर, बड़ा cube के किसी भी face पर अगर आप x distance नीचे आते हो तो यहाँ पर हर जगे बड़ा pressure की value सेम आती है और ये जो pressure की value आती है, बड़ा हम निकाल चुके हैं that is rho into g into x अब हम इस बाग को देख सकते हैं कि यहाँ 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 हर्ज के pressure सेम नहीं है तो हम ऐसा निकाल सकते हैं कि pressure into सारा area तो हर्ज के pressure सेम ही नहीं है देन एक बात कर सकते हैं कि topmost point से x distance जाकर एक cut लगाऊंगा फिर x plus dx distance जाकर एक cut और लगाऊंगा और इस rectangular strip पर कितना force लगता है वो निकालोंगा इस rectangular strip पर लगने वारा force आगया तो ऐसी infinite number of rectangular strips बनाऊंगा और उन पर कितना कितना forces को जोड़नोंगा जोडना obviously means integration इस पर इधर की तरफ कुछ लोग इस force आ रहा होगा that force is df this df can be written as क्या बढ़ा pressure that is rho into g into x इस rectangular strip का area of course l into dx sir मुझे तो पूरा force चाहिए बढ़ा अगर तुझे पूरा का पूरा इस adf face पर अगर चाहिए तो तुझे इस force का करना पड़ेगा integration बढ़ा कर ले that is rho into g into l तो ठीक है बढ़ा सिर्फ और सिर्फ x dx का integration करने की ज़रोता है x को कहां से कात्र पूरी करेगा तो आप बोले sir सबसे उपर वाले point पर x की बेली जीरो फिर बढ़ते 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 मुझे l distance नीचे तक आ रहा है height तो l है बढ़ा 0 से लेके l answer comes out to be बढ़ा rho g l cube by 2 you can easily say कि this is basically mg by 2 और जो force इस face पर है बढ़ा हो जो force इस face पर है बढ़ा मैं कोई और कलरी उस करता हूँ एक मिनट बढ़ा जो force आपके इस face पर है इधर की तरफ exactly उतने ही magnitude का force इस face पर भी आएगा लेकिन वो इधर की तरफ आएगा सर ऐसा क्यों? क्योंकि यहां से x distance नीचे और यहां से x distance नीचे pressure तो same ही है areas बगार रवा ऐसे same है तो symmetric conditions है of course force की value same आएगी यही हालत बढ़ा पीछे वाले surface की है यही हालत आपके आगे वाले surface की है तो हर face पर आपका जो force है बड़ा वो तो बराबर ही आएगा magnitude के अंदर तो आप ऐसा कह सकते हो कि topmost वाले पर तो force लगा है 0 bottom वाले पर force लगा है mg और तो चारों यह वाले है उन पर force लगा है mg by 2 mg by 2 mg by 2 simple और बड़ा row की टरम लगर कहोगे तो सबसे नीचे वाले पर लगा है rho g l cube उपर वाले पर लगा है 0 यहाँ पर rho g l cube upon 2 यहाँ पर बड़ा rho g l cube upon 2 यहाँ पर rho g l cube upon 2 और इस पर भी rho g l cube upon 2 तो mg लग रहा है बड़ा नीचे के तरफ इस करण से नीचे वाले face पर mg इस पर 0 इन चारों पर M G by 2, M G by 2, M G by 2, simple, I hope that आइस बाद को समझ गाउंगे, आगे चलते हैं, नई situation लेते हैं, उसको भी discuss करते हैं, नई situation के लिए मैं नया डियाग्राम भाऊंगा, यार, चलिए बत्चो, एक मिनट, एक पूड़ाँ, चलिए, मैं नया सवाल बना रहा हूं, सवाल बड़ा ऐसे, फिर से बड़ा आपका वही क्यूब, क्यूब बड़ा, पूरा का पूरा, लिक्विड से भरा हुआ है, ठीकि बच्चो, लिक्विड के density बड़ा वही आपकी रो है, और इस बार, कोई ग्रेविटी नियी बड़ा, और ग्रेविटी नियी है, इसका मतलब हाईट के साथ जोहम नीचे जाने पर प्रेशर बड़ता था, वो नहीं होगा, सर क्यों नहीं होगा, बड़ा G की वेलू जीरू है यहाँ पार, free space में कुछ हो रहोगा ऐसा जुगाट, तो G की वेलू जीरू है, तो वल्टिकल डारेक्शन में इसका उन्हों प्रेशर का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्रेशर का फर्क वल्टिकल डारेक्शन में क्यों पड़ाता है, याद करो, नीचे की तरफ mg लग रहा था, और इस कारण से नीचे वाले पॉइंट पर प्रेशर जाया था, और उपर वाले पॉइंट पर प्रेशर कम था, अब mg ही नहीं लग रहा, तो अफ्कोर्स बड़ा आपका प्रेशर डिफरेंस तो 0 आएगा वल्टिकल डारेक्शन में, है की नहीं, दूसरे शब्दों में कहूँ तो ऐसे कह दूँ, कि बड़ा नीचे आनका प्रेशर बढ़ता था, रो जी एच, अब जी ही 0 है, तो प्रेशर डिफरेंस भी कितना आगया, 0, ठीक है, लिकिन आपका सारा का सारा अरेंजमेंट सामने की तरफ एक्सलेरेट कर रहा है, अब आपका बड़ा, यह वाला जो फेस है, बड़ा यह खुलाओ है, और बाहर का जो प्रेशर है, बड़ा वो 0, बाहर का जो प्रेशर है, बड़ा वो 0, मैंने पोईंट से बड़ा कुछ नाम निकाल देता हूँ, सुनीगा बड़ा, इन आठो प्रेशर लिखता हूँ, इन आठो प्रेशर लिखता हूँ, G और H यहाँ पर लिक्विड है, बड़ा बाहर से ओपन है, बाहर का प्रेशर 0, उसके टच में है, तो इन दोनों प्रेशर प्रेशर 0 ही आएगा, इस पर भी 0 आएगा, इस पर भी 0 आएगा, यही नहीं है, एक्सेलरेशन तो होरिजोंटल डारेक्शन में है, वर्टिकल डारेक्शन में नीचे आने पर प्रेशर बढ़ा करता था, रो जी H, लेकिन इस बार बड़ा आपका H तो है नहीं, तो आफकोर्स बड़ा, यहाँ, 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 हर जगर प्रेशर की वालिव, सेम आएगी, और आप कह सकते हो कि इस करण से B पॉइंट पर भी प्रेशर जीरो आएगा, और C पॉइंट पर भी प्रेशर जीरो आएगा, बड़ा, क्यूब की डैमेंशन ल है, लेंथ, विर्थ, हाइट, सब कुछ L है, सब कुछ L है, लो बड़ा, इन चारों पॉइंट प्रेशर जीरो आगया, अच्छी बात है, एक्सेलरेशन के अपोजन जाते हो, तो प्रेशर बढ़ता है, कितना रो एल ए, बड़ा, कितना बढ़ता है, रो एल ए, तो यहां का प्रेशर अपने आप आगया है, रो एल ए, इस पॉइंट का प्रेशर भी आगया है, रो एल और ये सारे के सारे दो point हैं इनने आप ध्यान से देख सकते हो नीचे आने कर pressure का किसी प्रकार से कोई change नहीं होगा कोई जी तो है यह नहीं आप बड़ाराम से कह सेबते हैं जो pressure यहाँ पर वही pressure यहाँ पर इस A point पर भी बड़ा pressure आ गया है रो एल ए और इस D point पर भी बड़ा pressure आ गया है रो एल ए बड़िया बड़िया find force by liquid on each face बड़ा हर face पर कित्ता force होगा बताओ बिल्कुल बताएंगे सबसे आसान तो BCHG पर बताना है क्योंकि BCHG के हर point पर pressure की value 0 है अगर हर point पर pressure की value 0 है तो force भी कितना आएगा? 0 आएगा आप बड़े आराम से कह सकते हो कि हमारा जो BCHG है उस वाले face पर तो किसी प्रकार का कोई force नहीं आएगा यहाँ pressure 0 यहां pressure 0 यहाES पर फोर्स निकालना भी आसान है कौन से बड़ा? A, B, E, F सरासान क्या है? बड़ासान इसलिए है क्योंकि यहां का प्रेशर रो ल, यहां का प्रेशर रो ल, यहां का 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 रो ल, इवन यहां का, यहां का, यहां का, यहां का, इस फेस के हर पॉइंट पर प्रेशर र रो एल ए इसका एरिया लेंथ इंटू विर्थ लेंथ भी एल विर्थ भी एल दैट इस एल स्क्वार यह फोर्स लग गया और फोर्स की वैले हम बड़े आराम से लिख सकते हैं रो ए एल क्यूब रो एल क्यूब बिड़ा आपका मास भी हो गया तो आप कह से कि यह मेरे पास अगये बो कितना आगय है इस वाले फोर्स पर भी एक तो इसका मतलब अगर एक्सलरेशन सामने की तरफ है तो इस वाले फेस पर तो फोर्स 0 आएगा इस वाले पर में आएगा अब 4 बज गए यह वाला ये वाला ये वाला और tenants 4 बज गए इन 4 पर मुझए 4 निकालं लेंग बन जायागा यारा हलाकि हलका सा मुश्किल होगा मुश्किल इसलिए होगा क्यों कि बढ़ा इसके अंदर हर point पर pressure की value same नहीं है जैसे यागे जाओगे वैसे वैसे pressure की value change होगी और एकर pressure की value change होगी तो हमें elements लेने पड़ेंगे कैसे सुनना मैं क्या कर रहा हूँ कि यहां से x distance जाकर इस edge के पहलल ऐसे dx width की एक strip ले रहा हूँ सर क्यों ली आपने ऐसे strip बढ़ ऐसे इस ले ली क्योंकि यहां से x distance दूर हर point पर pressure की value सेम होगी भई x relation अगर सामने की तरफ है तो x relation के opposite x distance दूर चाहे तूम यहां हो हर जगे pressure की value होगी rho x a rho x a rho x a तो इस rectangular strip पर जो अंदर वाला liquid होगा वो उपर की तरफ एक push लगाएगा force लगाएगा और उसको मैं बड़े आराम से कह सेता हूँ कि pressure into d इस force की value होगी इसको मैं बड़े यहां ले दूँ हाँ इस छोटे से force की value होगी pressure pressure होगा बड़ा यहां का pressure 0 तो acceleration के opposite direction जाने का pressure बड़ेगा कितना बड़ेगा बड़ा pressure बड़ेगा rho x a multiplied with इसका area इसका area होगा length into width बड़ा length है l, width है dx length है l, width है dx शरी यह तो आपने force सिर्फ force इस rectangular strip पर निकाली है ऐसी तो हजारों करोडों अरभों घरभों rectangular strips होगी हाँ बड़ा बिलकुल होगी उन सब पर force निकालेंगे और उस force को जोड़ देंगे जोडने को मेरे बच्चे क्या बोलेंगे मेरे बच्चे घर बड़े बड़े चिल्ला रहेंगे सर ओ बेस बात है कि जोडने को आज किल हम integration बोलते हैं ठीक है बड़ा तुम बहुत high five बच्चे हो integration बोलते हैं इच्छी बात है रो बाहर आ गया l बाहर आ गया सिर्फ force अरे ये भी तो बाहर आ गया x dx का integration है x को कहा से कहा तक vary करें आप बलोगे से x को vary करतो 0 से l तक और हमारे पास बड़े आराम से answer आगया है रो l cube a upon 2 इसको आप चाहो तो मेरे बच्चों ma by 2 भी लेख सकते हो तो इस face पर बड़ा force की value आगए ma by 2 समझे बड़ा इस बात को और जो force इस face पर होगा जो force इस face पर होगा वही force इस पर होगा वही force इस पर होगा और वही force इस पर होगा सर ऐसा कैसे मैं अगले diagram में दिखायता हूँ ऐसी देखो अगले diagram में दिखायता हूँ सुनना यहां से x distance दूर हर जगे प्रेशर सेंड, ठीके डा, अब इसके नीचे भी अगर आओगे, तो हर जगे प्रेशर तो वही होगा, हर जगे प्रेशर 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 ग्रेविटी के साथ तो वर्टिकल डार्शम वेरी नहीं कर रहा, और वर्टिकल डार्शम वेरी नहीं कर रहा, तो जो प् यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर प्रेशर सेम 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 तो जो रेक्टेकल स्ट्रिप यहां बनेगी वैसे स्ट्रिप यहां बनेगी और exactly same calculation हर जगे के लिए होगी मैं आपको बड़ एक बड़ डियाग्राम से बना के दिखा भी देता हूँ अगर मैं हमारे उस actual cube की बात करूँ और यहां से x distance दूर जैसे बड़ा आपने यहां पर strip ली वैसी strip बड़ा तुम यहां पर भी ले सकते हो यहां से x distance दूर नीच आओंगा ऐसी बड़ा एक strip लोंगा और यहां पर और यहां पर pressure बड़ा क्या आएगा same ऐसी ही strip बड़ा तुम यहां भी ले सकते हो ऐसी strip तुम सामने लाले face भी ले सकते हो और हर point पर आपका pressure की value same आएगलगी तो इस face पर हस फैस पर चारों face बड़ा force की value आएगी mg by 2, mg by 2, mg by 2, mg by 2 आप कह सकते हों कि अगर acceleration है सामने की तरफ तो इस face पर, पीछे वाले face पर force लग रहा है ma, इस पर लग रहा है 0, इस पर ma by 2, इस पर ma by 2, इस पर ma by 2, इस पर ma by 2 जब acceleration नहीं था और gravity थी, उस temperature नीचे वाले पर लग रहा था mg, इस पर लग रहा था 0, और ये mg by 2, ये mg by 2, ये mg by 2, और ये mg by 2 I hope तुम समझ गयोंगे, अब बात करते हैं ऐसी situation, मैं जानता हूँ बड़ा मैरे situation काफ़ टफ ली है बड़ मुझे लगता है कि आप लोगों को समझतो आही गया सारी चीज़ें ही बड़ा बड़े आराम से रिलेटेबल है ठीक ड़ा, सेम कहानी, बड़ा दिस पॉइंट इस A, इस B, इस C, इस D, इस वन इस E, इस इस F, इस इस G, इस इस H अगिन बड़ा यह वाला end open है, बड़ा बाहर का pressure 0 पूरा का पूरा जो container है, बड़ा वो liquid से बढ़ा हुआ है जिस liquid से बढ़ा हुआ है, बड़ा उसके density आपके पास rho है, mass बड़ा उसका M है, ठीक है? यह बड़ा आपका L, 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 ठीक है, इस बार gravity भी है, और साती सात हमने इस पूरे पूरे क्यूब को सामने की तरफ accelerate कर लिया है, जैसे ही सामने की तरफ accelerate किया हम जानते हैं कि यह वाला पानी उठना चाहाएगा और यह वाला पानी नीचे आना चाहाएगा, लेकिन उपर से अधर वाला पानी नीचे आना चाहता और यह वाला पानी उपर जाना चाहता, लेकिन हमने क्लोस कर रखा है, इस करण से वाला पानी बाहर जानी पाएगा, क्यों ने पाएगा, उपर से क्लोस कर रखा है, लेकिन जब यह पानी बाहर जाना चाहेगा, उस टाम पर उपर वा इसी कारण से तो हना यहाँ पर प्रेशर 0 था और यहाँ पर प्रेशर सब जाला था तो इस कारण से अगर देखें तो हमने जिब फोर्स निकाला था उपर वाले क्वेस पर तो अब्रिस बात है कि हम लोगोंने इंटिग्रेशन जाला था बिल्कुल सही बात है सबसे पहले बड़ा प्रेशर लेखिए यह वाले जो साइड है बड़ा यो ओपन है तो जी वाले पॉइंट पर प्रेशर 0 एक्सलरेशन है सामने की तरफ पीछे की तरफ जाओगे तो प्रेशर बड़ेगा यहाँ पर आपका प्रेशर रो एल ए एफ वाले पॉइंट पर भी बड़ा प्रेशर रो एल ए इस बार बड़ा यहाँ प्रेशर 0 है लेकिन यहाँ प्रेशर 0 नहीं है ग्रेविटी है नीचे आओगे तो प्रेशर बड़ेगा और इस बी वाले पॉइंट पर प्रेशर ओफ कोर्स आएगा र into g into h h मतलब height height तो L है इस C वाले point पर भी बड़ा pressure आएगा row into g into h h नहीं बड़ा L लेकिन acceleration है सामने के तरफ तो अब इस b point का और a point का pressure सेम नहीं है बलकि a point का pressure b point की pressure से जादा है क्योंकि acceleration है सामने के तरफ acceleration के opposite जाओगे तो pressure बड़ेगा कितना बढ़ेगा वहाँ पर कितना है वहाँ पर है rho g l तो यहाँ पर कितना होगा plus rho l a acceleration के opposite जाते हो तो rho l a बढ़ता है rho l a increase होता है Sir इस d point पर कितना है षर पर hrتي rho g l rho g l के opposite जाओगे तो pressure बढ़ेगा कितना बढ़ेगा बिड़ा ρो जी एल तो पहले से था acceleration के opposite जाओगे तो ρो एल ए और बढ़ जाए हर point पर pressure तुमने देख लिया कि अगर ध्यान से देखो तो पिछले दोनों cases के कारण जो pressure आया थे उनका एक तरह समेशन हो गया उनका एक तरह से summation हो गया जब हमने सिर्फ और सिर्फ acceleration consider किया था तो इस वाले point पर pressure आया था ρो एल ए जब सिर्फ और सिर्फ gravity consider की तो pressure आया था ρो जी एल जब दोनों consider किये तो बढ़ा है यहाँ पर रो जी एल भी आ गया और रो एल ए भी आ गया कोई मुझसे पूछे कि इन साय के साय भी points में सबसे कम pressure कहाँ पर है तो आप कह सकते हों कि इस edge वाले points पर pressure सबसे कम है इस edge पर जितने भी point है उन point पर pressure सबसे कम है सबसे ज़्यादा pressure कहाँ पर है सबसे ज़्यादा pressure है इस edge पर जितने भी point है उन पर उन पर बड़ा pressure सबसे ज़ादा है और उस pressure की बड़ा value है rho G L plus rho L A यहाँ पर आपके pressure की value सबसे ज़ादा है I hope you get the point तो आप कहसे क्यों प्रेशर कम है कहां कहां प्रेशर ज़ादा है हम हर face पर force निकाल सकते है हम हर face पर बड़ा force निकाल सकते जिसे कोई मुझसे पूछ ले, किसे इस ABCD वाले फेस पर फोर्स कैसे निकालोगे, बड़ा मैं क्या तुरूँगा, कि यहां से X डिस्टिन्स दूर जाकर, जिसकी थिकनेस में रखूंगा, अंदरवाल लिक्विड उसको बाहर की तरफ पुश करेगा, किसे ने किसी फोर्स से, that will be यहां का प्रेशर इंटू एरिया, काश मैं यह वाला फोर्स लिखता हूं, बिल्कुल लिखने लिए, इस छोटे से फोर्स की वैल्यू होगी, यहां पर प्रेशर, बड़ा यहां पर प्रेशर तरह रोजी एल था, एकसेलरेशन के अपोजिट जाओगे तो प्रेशर और बड़ेगा, रोजी एल तो पहले से, यहां का, यहां का, यहां का, यहां का, यहां का, यहां का, यहां का प्रेशर रोजी एल है, एकसेलरेशन के अपोजिट जाओगे, तो इस रोजी एल में, रो ए एकस और जोड़ रो जी एल तो यहां दा था, एक्स डिस्टेंस अगर तुम्हें एक्स अपोजिट था होगे तो और बड़ेगा, कितना बड़ेगा रो एक्स, सर्फ फॉर्स कितना लाएगा बड़ा, फॉर्स लेटा इस प्रेशर इंटू एरिया, एरिया होगा इस रेक्टेंगुल स्ट्रिप का, इस एल इंटू दी एक्स, सर मुझे क्या करना है, बड़ा पूरा फॉर्स निकालने के लिए औफकोर्स तेरे को जोडना है, और जोडने के लिए बड़ा तेया पास, रो जी एल स्क्वायर तो ठीक है, सिर्फ और सिर्फ डी एक्स प्लस रो एल इंटू एक्स, डी एक्स कहा से कहा तक इंटेकरेशन बड़ा, जीरो से एल, जीरो से एल, और मेरे पास बड़े आराम से आंसर आ गया है, रो जी एल क्यूब प्लस रो एल क्यूब बाइ टू, इसको अगर हम ऐसे लिखना चाहिए, तो यह भी लिख सकते हैं, लेकिन जैसे यह mg प्लस नवाय टू आया, मुझे लगा कि यार, हम दो डिरेट लिख सकते इसको, कैसे, जब एक्सलरेशन नहीं था, उस केस में बॉटम वाले फेस पर फोर्स आया था, जब एक्सलरेशन नहीं था, सिर्फ ग्रेविटी थी, तो नीचे वाले फेस पर बड़ा फोर्स आया था, एमजी, लिक्विड ने लगा है, तो पुश किया था, अब दूसरे वाले केस में, जब ग्रेविटी नहीं थी, सामने की तरफ जब एक्सलरेशन था, सामने की तरफ एक्सलरेशन था, तो बेस पर फोर्स लगा था, म अब दूद्धों है, तो कितना फोर्स लग ग्या, ग्रेविटी के कारण mg, और एक्सलरेशन के कारण m a by 2, सिंस, सीता लग सकते हैं, mg plus m a by 2, सारे answer आजाएंगे कोई दिक्कत नहीं है सारे के सारे answer आजाएंगे कोई दिक्कत है जैसे इस face की बात करो सामने वाले face की बात gravity के कारण इस पर force आएगा सामने की तरफ mg by 2 और acceleration कारण कोई force नहीं आए था तो net force mg by 2 ये आएगा पीछे वाले face की अगर बात करो तो liquid जो होगा इस पर force आएगा बाहर की तरफ जो सामने की तरफ acceleration है उसके कारण force की value आएगी मे और gravity के कारण gravity कारण इस पर mg था इस पर 0 था और बाकी चारो पर mg by 2 था तो of course इस पर ये आएगा mg by 2 और ऐसे तुम बाकी चारो का भी लिख सकते हो सबसे उपर वाले की अगर बात करों तो gravity कारण तो force ही नहीं था acceleration ये कारण उस पर उपर की तरफ एक force आया था और उस force की value बड़ा कितनी आए थी मे बाई तो जो face आपकी तरफ है बड़ा आपकी तरफ कौन सा a, b, g, f आपकी तरफ बाला बड़ा a, b, g, f उस पर तुम force डारेट लिख सकते हो force on a, b, g, f आपकी तरफ बाले बड़ा आपकी तरफ बाला था mg के कारण आया था mg by 2 और acceleration के कारण आया था m, a by 2 बड़ा बड़ा आराम से तुम डारेट बोल सकते हो कि सर, force आएगा mg by 2 plus m, a by 2 सर, पीछे वाले फेस का क्या हाल है gravity के कारण है इस पर तो mg था इस पर 0 था इस पर mg by 2 था acceleration जब सामने था तो इस पर 0 था इस पर m, a था तो इस पर m, a by 2 था उस पर भी बड़ा आपके force की value mg by 2 plus m, a by 2 है I hope बड़ा इस बात को समझ गयोंगे मैं जानता हूँ कि बड़ा सवाल काफी मुश्किल था लेकिन हमने इस पूरे-पूरे सवाल का बड़िया post-martem किया है खुब समय लगा है हमने इस सवाल को करने में खुब बड़ा आप लोग समझ तो गयी होंगे इतना tough भी नहीं था लेकिन ठीक है थोड़ा समय तो हमको लगाई है कि बड़ा बातें बहुत सारे थी कोई का दुख का बात नहीं थी बड़ा बातें तो बहुत सारे थी ठीक है बच्चो आगे चलते बड़ा आगे चलते बड़ा चलते बड़ा नेक्स्ट इस बड़ा दो बातें और डिसकस करते हैं बड़ा एक है हमारे पास बैरोमेटर यह बड़ा तोरेसली बैरोमेटर यह जो बड़ा बैरोमेटर है इसका काम एक्टमोस्फरिक प्रेशर को मेजर करना है किसी भी ग्राउन लेवल पर सी लेवल पर कितना एक्टमोस्फरिक प्रेशर है उसको मेजर करना है हल्की सी ब्राव फिलूर के इसमें यूज है वो तुम आरा है सुनना, समझना, देखना बड़ा सबसे पहली बाट बैरोमेटर इस यूज़ट टू फाइंड अट्मोस्फरिक प्रैशर फाइंड या बड़ा एक्सपरिमेंटरली फाइंड या बड़ा ऐसा कह सकते हैं तो चली बड़ा कि उस कॉंसेट्ट वर बेस्ट है उस बात तो डंग से सुनिएगा सबसे पहले आप एक कंटेनर लीजी ये जो कंटेनर है विड़ा इसको आप पूरे के पूरे को मर्कुरी से बढ़ दीजिए हाला कि आप मर्कुरी के लगा कोई और लिक्विड भी यूज़ करें तो कोई दिक्कत नहीं है वो बहुत बड़े दिक्कत नहीं प्रैटिकल दिक्कत हो सकते हैं बड़ा पूरे को मर्कुरी से फिल कर दीजिए बड़ा हमने उसको मर्कुरी से बड़ा फिल कर दीए जो मर्कुरी है बड़ा उसकी देंस्टी 13,600 केजी पर मिट्रिक की ओग है ठीक है, अब हमने क्या किया, कि हमने एक, ट्यूब लिए, ट्यूब ली, इसका एक एंड open है, बड़ा एक एंड closed, ठीक है, बड़ा इस तरकी हमने एक test tube है, इसकी बड़ा हाइट अच्छी खासी होने चीए, जैसे 1 meter type होने चीए, रफली बड़ा है, बड़ा है से 1 meter के आसप यह आपका open है दूसरा end जो है बड़ा यह आपका closed ठीक है? अभी तो इसके अंदर air भरी पड़ी है आप एक काम करो पहले इसको ना mercury से बड़ा भर दो इसको पूरा फिल कर दो mercury से of course जैसे इसके अंदर mercury जाएगी हवा इसमें से लगातार बाहर निकलते रहेगी बाहर निकलते रहेगी कभी ने कभी यह पूरा का पूरा mercury से भर जाएगा हवा सारी बाहर निकल गई और पूरा का पूरा यह mercury से भर गई अब जो इसका टॉप है ना उसको अंगुटे से बंद कर दो टोप को बटा अंगुटे से बंद कर दो आज है और उल्टा कर दो अंगुटा नहीं खोलना है अंगुटा और खोलोगी थूणा मर्कुरी बाढ़ कर जाएगी अंगुटा बंद किया और इसको उल्टा कर दो फिर इसे ले जा कर यह जो पहले से container के लिए जो mercury भड़ी पड़ी है उसके लिए हलका सा दुबो दो और दुबो कर अब अंगुटा खोल दो ठीक है अब अब अंगुटा खोल तो यह जो आपके पास बड़ा test tube है ठीक है और यह of course बड़ा यहां से closed है शुरुवात के अंदर बड़ा शुरुवात के अंदर हम जानते हैं कि यह सारा का सारा मरकुले से भड़ावादा अब मैंने जान बूच के इस tube की height अच्छी खासे रख की है tube की height अच्छी खासी होगी तो इसके जो mercury भरी होगी वो भी खूब होगी वो अगर खूब होगी तो इसका weight अच्छा खासा होगा और अगर weight अच्छा खासा होगा तो अपने इस weight के करण mercury यहां से लगाता बाहर निकलेगी ऐसे ऐसे बाहर लेगे और जैसे बड़ा mercury बाहर लेगे बड़ा वैसे वैसे जो उसका topmost otherwise उपर तक बढ़ावा था वो जो उपरmost जो layer थे जो उपर की free surface है वो लगाता नीचे आएगी नीचे आएगी नीचे आएगी नीचे आएगी नीचे आएगी थोड़ी दिर बाद में हो नीचे आएगी यहां कहीं आकर जो mercury ना बस इतनी रेगे और नीचे नहीं आएगी किसी specific height तक ही mercury आएगी बड़ा उसके बाद mercury और नीचे नहीं आएगी मैं of course बड़ा यहां पर एक scale लगा लूँगा और उस scale से बड़ा इस height को बड़े आराम से measure कर सकता हूँ कि इस free surface से कितनी height उपर तक mercury भरी हुई है अचा है यहां क्या है तुमको असर कुछ नहीं एर भी नहीं है आपने पहले ही इसमें से पूरी की पूरी जो test tube थी उसमें mercury डाल डाल कर डाल डाल कर सारी एर तो वैसे बहार निकाल दी थी अंगुठा लगा दिया था फिर पल्टा और फिर लेकी आया तो जैसे से मर्गरे का level नीचे आता गया of course ऐसा थे नहीं कि यहां से हवा चलके उपर जाएगी उपर से वैसे closed है तो अंदर तो वैक्यूम है और अंदर वैक्यूम है तो आप बड़े आराम से कह सकते हो कि अंदर का pressure तो zero है अंदर का pressure तो मेरे प्यारे जीरो है तो सर जीरो तो क्या दरूँ बड़ा जीरो है तो सुनना आप इस बात को कि अम मैं जानता हूं कि धोड़ी देर तक बड़ा लिक्विड जो मर्कर का level लगा नीचे आएगा नीचे आएगा नीचे आएगा फिर बस उतना ही रहेगा अब एक तरह से आपके पास steady state ह हो गई यह situation में situation में steady state आए है और यह जो situation के अंदर steady state आई है अब हम कह सकते हैं अब कह सकते हैं इतने अपने ही कह रहते हैं अब हम ऐसा कह सकते हैं कि इस point पर मैं इस point को A बोल दूँ और इस point पर pressure बराबर है सर ऐसा कैसे बोल दिया क्योंकि hydrostatic condition के अंदर same liquid connected liquid homogeneous liquid unaccelerated in horizontal direction उसमें बड़ा हर जगा pressure की value same होती है A point पर और B point पर pressure same इसलिए त्योंकि same liquid है same horizontal level है acceleration इस तरफ है नहीं pressure same होना चीए so pressure at A should be equal to pressure at B अब जड़ा सोचो कि A पर pressure किस कारण से है और B पर pressure किस कारण से है A पर जो pressure है वो है यहां से लेकर 100-200 km उपर तक जितनी air है उस सब ने push कर रखा है A point को ऐसे नीचे की तरफ और B point पर जो pressure है वो सिर्फ और सिर्फ है H height उपर तक जो mercury पड़ी है यह push कर रहे है नीचे की तरफ उसके ऊपर तो हवा है नहीं सर उसके ऊपर तो air होगी अरे बेटा उसके ऊपर जो air होगी नो वो तो इस पर टिकी हुई है यह जो close surface उस पर टिकी हुई है उसका थो को रोल ही नहीं है तो आप बड़े अराम से कह सकते हूँ कि A point पर pressure है यहां से लेकर 100-200 km उपर तक जितनी air है उस सबने कितना pressure लगा रखा है वो और इस B point पर जो pressure है वो है सिर्फ फोर सिर्फ इस H height तक रखी हुई जो मरगरी है उसके कारण मैं बड़े अराम से कह सकता हूँ कि यह जो 100-200 km उपर तक जितनी air है उसने जितना pressure लगाया होगा उसने जितना force per unit area लगाया होगा A point पर नीचे गी तरफ उतना ही force per unit area यह सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ यह H height की जो mercury है उतना ही pressure लगा रही है सिर्फ और सिर्फ यह H height के दिए mercury है यह उतना ही pressure लगा रही है उतना ही force per unit area लगा रही है ऐसा कैसे कर लिया बड़ा ऐसा इसले कर लिया because we know that mercury is extremely denser as compared to air और यहां पर तो फिर भी ठीक तक होती है जैसे उपर जाते हैं वैसे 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 लगाता air की density तो और कम होती है बस इतना कह सकता हूँ कि A point पर pressure है पूरे atmosphere के कारण इस height से लेकर 200 km 100-200 km दूर तक जितनी air है mostly जो air है बड़ा लगब लगब 200 km के अंदर दर है उसके बाद बड़ा ionosphere अगरे स्टार्ट दाता वहाँ पर तो air की density और कम है यहां से लेकर काफी height तक जितनी air है उस सब ने कितना force लगाया है that force per unit area और इस इतने से mercury ने कितना force लगाया है that force per unit area इन दोनों की value exactly same है so a point पर pressure is pressure due to atmosphere और b point पर is pressure due to mercury और mercury कारण कितना pressure मैं जानता हूँ यहां पर pressure है 0 तो 0 प्लस बड़ा mercury जो है उसकी density में लिख चुका हूँ बड़ा रो लिखी हूँ थी शायद रो यह बड़ा height है h h height नीचे आने पर बड़ा pressure बड़ेगी rho into g into h ले बड़ा atmosphere pressure की value आगे रो जी एच रो पहले से पता है g पहले से पता है और height हम इस exponent से निकाल लेंगे height हम इस exponent से निकाल लेंगे और हमारे इस atmosphere की जो value है बड़ा वो आगई है बड़ा रो कितना है mercury का है 13600 kg per metric cube g की value है 9.8 और अगर यह आप h calculate करते हो c level पर तो इसकी बड़ा value आती है 76 cm बड़ा हमने सारी values SI unit में रखी है तो मैं इसे 0.76 लिख रहा हूँ और इसको बड़ा जैसे हम सवाल करते हो इसकी value roughly बड़ा 1.01 into 10 raise to power 5 newton per meter square या फिर 5 या फिर 1.01 into 10 raise to power 5 पासकल आती है sir mercury क्यों है उसकिया कुछ और क्यों है कर लो अगर mercury यूज कर रहा हूँ तो mercury dance है mercury के density अच्छी खासी है तो आपने जो tube यूज की है उसके कम height से भी बात बन गई है यही सारा का सारा experiment अगर तुमने water से किया होता तो water जो है वो mercury के सामने 13.6 times कम dance है water अगर 13.6 times अगर कम dance है तो यह जो tube है इस पर जब equilibrium आएगा तब उसकी height जो होगी वो इस height की 76 cm की 13.6 times जादा होगी बई density 13.6 times कम है तो height बड़ा of course water वाले case में 13.6 times जादा आएगी तो अगर आपने water barometer बना लिया गलती से अगर आपने कहां कि सर मैं तो इतना अमीर आदमी नहीं हूँ कि मैं बरकरी बरकरी यूज करूँ मैं तो सर वाटरी यूज करूँगा तो उस case में बड़ा उस case में तो जो height यूज करेगा वो होगी तेरी इस 0.76 का 13.6 times यह 13.6 कहां से है वाटरी density 13.6 times कम है तो height बड़ा 13.6 times जादा नीची और जो value आएगी बड़ा मैं एक बार multiply कर लूँ 13.6 into 0.76 बड़ा 10.3 आएगी शायद 10.3 meter तो water barometer अगर तुम use करोगे तो pipe की बड़ा length roughly 11 meter के आसपास रखने पड़ेगी तब ही तो उसमें से थोड़ा पाने नीची आएगा उपर vacuum crate होगा और 10.3 पर आकर आपका क्या करते हैं बड़ा उसको steady state आजाएगा तो कोई बचा जित कर लाएगी समय तो water ही यूज करूँगा बिलकुल का सकते हैं मेरे तब से खुली छूट है कोई दिक्कत नहीं है if you can practically manage it you can use water instead of mercury no issue but mercury क्यों use करेंगे बड़ा mercury थोड़ी less viscous होती है और उसके density अच्छी खासी होती है और इस current वरा mercury यूज करना थोड़ा सा better रहता है as compared to any other liquid I hope better you get the point अच्छा सा बड़ा फंडा है हाला कि मुझे लगता है कि तुम लोग बड़ा बैरोमेटर पड़ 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 के ठक गए होंगे क्योंकि यही बैरोमेटर बड़ा तुम लोग है न तीसरी बार बढ़ रहे हो एक बार तुमने केमेस्ट्री पड़ा होगा मैं यह तुम बहुर होगे चली बड़ा एक इस्ट्रुमेंट और यह भी बड़ा आप लोगोंने न केमिस्ट्री में पड़ा रख होगा मैं फिर से बतायता हूं हाला कि उसका कॉंसे बार लगवल बग सेम साहिए कोई बड़ बड़ांतर नहीं है सुनी बड़ा खुले एटमोस्फिर का प्रेशर मेजर करना हो तो बैरोमेटर किसी क्लोज कंटेनर के अंदर फिल्ड एर का प्रेशर मेनेज करना हो तो मैनोमेटर तो मैनोमेटर इस अरेंजमेंट यूस्ट तो किसी क्लोज कंटेनर के अंदर अगर कोई गैस बड़ी पड़ी है तो उसका प्रेशर में निकान लेंगा सुनीएगा ये बड़ा कोई क्लोज कंटेनर इसके अंदर बड़ा कोई गैस बड़ी पड़ी है गैस में बड़ा हर जगा रफली बड़ा प्रेशर सेम ही होता है क्योंकि उसके देंस्टी बहुत ही कम होती है इसलिए बड़ा उसका प्रेशर more or less हर जगे सेम होता है इस प्रेशर कोड़ों मैं P गैस देख रहा हूँ अगर यह प्रेशर आपको मेजर करना है तो अबना सबसे पहले इसके साथ और इसके साथ बड़ा आप लोगों को अब अबना सबसे पहले इसके साथ बड़ा आपको में इसके साथ बड़ा आपको एक मैनमेटर जोड़ना पड़ेगा मैनमेटर जोगा it will be something like this बड़ा काफी कुछ ऐसा होगा अब होगा क्या कि शुरुवात में इसमें ऐसे मरकरी भरी पड़ी होगी ऐसे बड़ी होगी सेम होरिजन्टल लेल पर मरकरी भरी पड़ी होगी ऐसे क्यों? क्योंकि बड़ा शुरुवात के अंदर आपने इसको जोड़ा नहीं इस से जोड़ा नहीं तो यहाँ पर भी P atmosphere था यहाँ पर atmospheric pressure push कर रहा था यहाँ पर भी atmospheric pressure push कर रहा था लेकिन जैसे आपने इसको container से जोड़ा मान लिजे कि container के ज़ो gas उसका pressure ज़ाधा है तो यह जो air होगी ना यह इसको push करेगी जिस force से वो force जादा होगा, वो pressure जादा होगा, ये बड़ा मान लेते हैं कि pressure है P gas और इसके कारण, अच्छा, यहाँ पर of course atmosphere भी पुश कर रहा है, इन atmosphere पुश कर रहा है, जिस pressure से that is P atm मान लेते हैं कि gas का pressure जादा है, तो ये बड़ा push बड़ा होगा, ये बड़ा push कम होगा, ये बड़ा force बड़ा होगा, ये बड़ा force कम होगा, और इस कारण से क्या होगा, कि ये बड़ा जो level है, ये नीचे आएगा, ये बड़ा level उपर आएगा, नीचे आएगा, उपर यहां पर बड़ा लेवल जो है वो आपका नीचे आ गया और उतना ही बड़ा लेवल यहां का बढ़ गया अब हम जानते हैं जैसे ही आपका एक्क्यूटी पर आ गया उस टाइम मैं करौँ कि दो पॉइंट्स को कंपेर करो इन दो पॉइंट्स को कंपेर करो कौनसे कौनसे points को इस point को मैं इसको x बोल दू और same horizontal level पर बढ़ा ये वाला point बोल दू y एक ही homogeneous liquid के दो point है x और y same horizontal level पर बस इस point पर जो pressure लगा रही है वो gas लगा रही है that is let's say वड़ा p gas और इस point पर जो pressure लग रहा है वो लग रहा है atmosphere की विदे से plus ये इस height तक जो mercury आई है अगें बढ़ा हम यहाँ पर scale लगा लेंगे और उस scale से इस height को बड़े आराम से measure कर लेंगे mercury यहाँ पर नीचे है यहाँ पर उपर गया इन दोनों levels के बीच का जो difference है उसे measure कर लो कि यहाँ पर liquid कितना mercury कितना ओपर चला गया यहाँ पर mercury कितना नीचे आ गया इस mercury के ने एक बार किल्वटर intensity लिख रहा हूँ अम बड़े आराम से कैसे इतना हूँ कि x point पर जो pressure होगा बड़ा वो और जो y point पर जो pressure होगा वो exactly same होगा वो अलग बात है कि x point पर जो pressure है वो आपका gas के कारण है और y point पर जो pressure है वो atmosphere के कारण है plus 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 P atmosphere तो यहाँ है यहां से यहां आऊंगो तो pressure बड़ेगा कितना pressure बड़ेगा बड़ा rho into g into h h हम measure कर चोके है तो आप बड़े राम से कह सकते हैं कि gas का pressure आगया P atm plus rho into g into h ये मारा answer atmosphere pressure के अंदर rho into g into h को add करता। एक बात है बढ़ा gas का pressure atmosphere pressure से कितना जादा है? कितना जादा है? rho g h जादा है फिर से बोलता हूँ gas का pressure atmosphere के pressure से कितना जादा है? आप बोलोगे sir, rho g h जादा है, जितना जादा है उसका एक और नाम है यह नाम आपको sound waves बगर में भी बता चुका हूँ and this name is excess pressure, कोई भी pressure जो है वो atmosphere pressure से कितना जादा है atmosphere pressure से कितना excess है, कितना extra है, उस extra वाले term मुझते हैं, excess pressure यह जो P gas minus P atm है, इसको हम excess pressure भी कह सकते हैं, as well as इसका नाम एक और है बड़ा gorge pressure इसका एक नाम और है बड़ा क्या, gorge pressure तो कभी कोई तुमसे पूछ रहे, gorge pressure कितना है, excess pressure कितना है, तो आपने जो actual pressure निकाला है बड़ा, वो मत लिखना उस actual pressure में से पहले atmosphere pressure को minus कर देना, और फिर आप अमना excess pressure लिख देना, excess pressure negative भी हो सकता है सरक अब, जब बड़ा gas का pressure, atmosphere pressure से कम हो, तो of course इन दोनों जो subtraction वो negative हो सकता है, so excess pressure can be positive, can be negative, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, यह बड़ा positive negative कुछ भी हो सकता है, net pressure negative नहीं हो सकता, यह net थोड़ी है, यह तो सिर्फ और सिर्फ difference है, किस के साथ, किस के साथ बड़ा, ATM के सा atmosphere प्रशिक साथ, सिर्फ और सिर्फ यह difference है, ठीक है बच्चों, बहुत ही trivial सी बड़ा बात है थी, यह बड़ा हमें आने चाहिए थे, मेरे ख्यालत आप लोग इसको समझ भी कहोंगे, इतना tough बड़ा काम यह था भी नहीं, आगे चली बच्चों, आगे चलते हैं, नेक्स्ट इस पास्कल्स लोग, पास्कल्स लोग was given by a physicist, ब्लेज पास्कल, ब्लेज पास्कल सर ने इस लोग को बड़ा दिया था, एंड यह लोग इस बात पर बेस था, कि जो फ्लूड है वह हमारा इनकम्प्रेसिबल है, कि कितना ही प्रेशर लगा दो, उसका जो, क्या करते हैं, बड़ा हो, वोल्यूम जो है, वो चेंज नहीं होगा, उसकी डेंसिटी चेंज नहीं होगे, वो इनकम्प्रेसिबल है, फ्लूड की, जो इनकम्प्रेसिबल वाली क्वालिटी है, उसको यूज करके, उसको यूज करके, हम लोग बड़ाई पास्कल्स लोग निकाल सकते हैं, क्या है बड़ाई पास्कल्स लोग सुनदा है, जिसे अब आवालनी जी, क्या आपके पास इस तरह का कोई कंटिम्ट है, ठीक है, और यी बड़ा मालनी जी आपका पूरा का पूरा लिक्विड है, ठीक है, मालनी जी बड़ा इस पूरी का पूरा लिक्विड के अंदर, यहाँ कोई न कोई पॉइंट है, let's say there is a point y और उसके बटा यहां कहीं ऊपर कोई न कोई point है x liquid to the density है वो rho है और यहां से यहां तक जो height का difference है let's say it is h हमारे y point का जो pressure होगा वो x point के pressure से जाधा होगा और कितना जाधा होगा rho into g into h ठीक है अगर आपके x point का pressure अगर p हुआ तो उस case में हम बड़ा आराम से कह सकते हैं कि y point पर pressure होगा p plus rho into g into h अब माल लीजिए कि किसी तरह से किसी कारण से मैंने इस x point पर pressure जो है वो पहले p था उसको बढ़ा कर p plus delta p कर लिया p plus delta p कर लिया अब इतने से pressure बढ़ाने से ऐसा नहीं है कि हमारा liquid compress होके उसके density बढ़ जाएगी नहीं नहीं density उतनी देएगी कि हमारा जो liquid है हमारा जो fluid है वो incompressible है यह हम शुरुआत से मानते आएं अब ऐसे केसमें बढ़ा आराम से बोल पाँगो कि y point पर जो pressure होगा वो होगा x point पर pressure plus rho into g into h और x point पर pressure आप p नहीं है बलकि p plus delta p है तो आप plus rho into g into h आप देख सकते हो कि पहले x point पर जो pressure था वो जब p था तो y point पर pressure था p plus rho g h जब आपके x point पर pressure p plus delta p हो गया तो y वाले point पर भी pressure delta p बढ़ गया है जहां से देख लिया delta p आपने x वाले point पर pressure बढ़ाया तो वही delta p pressure आपके वही delta p पर पर आपके y point पर भी बढ़ गया है क्योंकि y point पर पहले pressure p plus rho g h तो इसका मतलब आपने liquid के किसी भी एक पॉइंट पर भी अगर प्रेशर डेल्टा भी बढ़ा दिया है तो उस पूरे के पूरे Homogeneous Connected Liquid के अंदर हर जग़ा प्रेशर डेल्टा भी बढ़ जाएगा किसी भी Connected Liquid के अंदर हर जग़ा डेल्टा भी प्रेशर बढ़ जाएगा The entire change in pressure will transmit to the entire liquid liquid के किसी भी या फिल बाग fluid के किसी भी एक point का लेकर आपने pressure change किया तो उस liquid के उस fluid के हर point का pressure उतना उतना बढ़ जाएगा या फिर दूसरे शब्दों में कहें तो हम ऐसा कह सकते है कि any change in pressure at any point of it will be transmitted to the entire fluid or liquid but इस बात को आप लिखना चाहा हो लिख सकते हो मैं दो स्टाइल से लिख रहा हूँ if we change pressure at a point in fluid comma this change in pressure will be transmitted to the entire connected liquid जो सारा का सारा बड़ा आपका connected liquid है उस सारे के सारे connected liquid के अंदर उतना उतना pressure आपका बढ़ जाएगा उतना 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 बढ़ जाएगा ठीक है बच्चों उतना उतना pressure बढ़ा हर जगे बढ़ जाएगा ठीक है अच्छा point है पिटा हमारे काम का है derivation बढ़ा ठीक है, obvious बात है किस बात भी based है, कि pressure बढ़ाने से density पर बहुत बढ़ा फर्क नहीं पढ़ा और जहां अगर आपने एक point पर delta P pressure बढ़ाया, तो हर point पर delta P, delta P, delta P pressure पूरिज गए, बढ़ जाएगा ठीक है बच्छों, कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं थी चलिए बच्छों, इस बात का use क्या है, वो भी देखिएगा इसका जो mostly बढ़ा use है वो hydraulic lift या फिर hydraulic brakes में है वो किस तरह से काम करते हैं बढ़ा सुनिएगा, माल लेजी बढ़ा आपके पास एक इस तरह का connection है pipe का बढ़ा इस तरह का connection है यह लिए बढ़ा बढ़ा इस तरफ left hand side में बढ़ा area छोटा है, और जितना छोटा हो उतना अच्छा है बढ़ा इस तरफ area है a1 और इस तरफ area है a2 और जो area a2 है बढ़ा यह a1 से काफी बढ़ा है मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ कि a2 is very very large as compared to a1 ऐसा क्यों है वो भी देखेंगे यहां बढ़ा आपके पास एक liquid है यह इसकी free surface ठीक अच्छी बात बढ़ा बढ़ा माल नीजी कि मैंने इसकी उपर वाली surface पर कोई नो कोई force लगाया let's go down कोई नो कोई force लगाया let's say बढ़ा मैंने यहां पर कोई नो कोई force लगाया and let's say मेरे बच्चों यहां पर जो force मैंने लगाया let's say it is F1 जैसे आपने F1 force लगाया है इसकी उपर वाली surface पर मान लेते हैं कि आपने कोई ऐसे wedge वगर या plank वगर रखावा है और उस plank को push किया है मीचे के तरफ F1 force से तो इस वाले point पर आपने एक तरह से pressure बढ़ा दिया है कितना pressure बढ़ा दिया है of course बढ़ा F1 upon A1 pressure बढ़ा दिया है और जो pressure यहां बढ़ा है वो pressure यहां भी बढ़ा है यहां भी बढ़ा है यहां भी बढ़ा है और यहां भी बढ़ा है और इस point पर उतना ही अगर pressure बढ़ा है कितना pressure बढ़ा है वापे से बूलना pressure बढ़ा है तो यहाँ पर pressure बढ़ गया और pressure value आगई है बड़ी भी value आगई F1 upon A1 इसके कारण यह जो liquid होगा यहाँ पर जो भी platform पड़ा होगा उसको उपर की तरफ धक्का लगाएगा पुश करेगा और उसे पुश करेगा कितना हमारा pressure बढ़ा है multiplied by area as you can see that it is F1 upon A1 यह पर प्रेशर बढ़ गया multiplied by A2 यह पर आपका force है और मज़े की बात यह है कि आप इस बात को देख सकते हो कि F1 जो है उसके मुकाबले F2 बहुत बढ़ा है आप इस बात को देख सकते हो कि F2 की जो value आई है बढ़ा हो आई है F1 into A2 upon A1 और हम जानते हैं कि A2 जो है वो हमारे A1 से बहुत बढ़ा है इसलिए F2 जो है बढ़ा वो F1 के मुकाबले बहुत बढ़ा है यहाँ पर आपने force लगाया है कम यहाँ पर force लगाया है अच्छा खासा जादा इस area के मुकाबले अगर यह वाला area 100 गुना है तो अगर आपने यहाँ पर 1 newton लगाया है तो यहाँ पर 1 newton नहीं लएगा यहाँ पर 100 newton लएगा अगर आपने यहाँ पर 3 newton लगाया है तो यहाँ पर 300 newton लएगा अगर आपने यहाँ पर पांच न्यूटन लगाया तो यहाँ पर पांच सो न्यूटन लएगा अगर एरिया का रेशो वन हिस्टो थाउजन है तो अगर आपने एक न्यूटन फोर्स लगाया तो यहाँ पर थाउजन न्यूटन फोर्स लएगा और अगर आपने इसके को कार रग दी हजार किलो की, दो हजार किलो की, तो even हम उस कार को भी लिफ्ट कर सकते हैं, कम फोर्स लगा कर भी, अगर मैं यहाँ पर फोर्स कम लगाँगा, तो वो फोर्स यहाँ पर जाकर जाकर जादा हो जाएगा, the only reason is, कि बड़ा माँ पर एरिया जादा है, और यहाँ पर एरिया कम है, प्रेशर का तो चेंज आएगा, वो तो सेम आएगा, और इस करण से जो रेशो एरिया का होगा, वही रेशो आपके फोर्स का होगा, और ऐसे केस में अगर उस तरह बहुत भारी अगर अब्जेट रखी हुई, तो हम उसको भी लिफ कर सकते हैं, and this is the concept behind hydraulic lift, I hope, but I've got the point, तो आप इस तरह से फोर्स को अच्छा खासा बढ़ा सकते हो, तगड़ा बढ़ा सकते हो, बिल्कुल, शांदार तरीके से इस फोर्स को बढ़ा सकते हो, ऐसे माप ये भी सोच रहे होंगे, कि सर, इस से energy conservation का violation तो नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, सर, कैसे नहीं होगा, आपने फोर्स को हजार दोना कर दिया, सो बना कर दिया, तो सर, वर्क भी तो जादा हो गया, नहीं बढ़ा, वर्क उतना ही रहेगा, सोच नहीं बढ़ा कैसे, वर्क उतना ही इसलिए रहेगा, क्योंकि, क्योंकि, माल लीजे, माल लीजे कि आपने इस ब्लोक को नीचे की तरफ डिस्प्लेस किया है X1 तो ये प्लैंक उपर जाएगा सिर्फ और सिर्फ X2 और हम जानते हैं कि हमारा जो लिक्विड है वो इनकंप्रेसिबल है इस कारण से जितना वोल्यूम यहाँ डिस्प्लेस हुआ उतना ही बड़ा वोल्यूम यहाँ पर क्रियेट हो जाएगा जितना इसको नीचे पुश्क रोगे उतना यह ऊपर जाएगा ये वाला वोल्यूम हम जानते हैं कि A1X1 सौरी बड़ा ये वाला वोल्यूम है A1X1 और ये वाला वोल्यूम मेरे पास है A2X2 और हम बड़े अराम से कह सकते हैं कि जितना वोल्यूम ये उतना वोल्यूम जो तो हम कह सकते हैं कि A1X1 is equals to A2X2 जितना वोल्यूम बड़ा यहाँ पर नीचे आएगा उतना वोल्यूम बड़ा वाला वाला उपर जाएगा तो सर वर्क कैसे सेम हुआ देखो वर्क कैसे सेम हुआ यहाँ पर वर्क जो आएगा यहाँ वर्क आएगा वर्क आएगा उसको देखना कितना आएगा नीचे की तरफ फोर्स है नीचे की तरफ फिर डिस्प्लेस्मेंट है कितना है that is of course F1 into X1 वहाँ पर अगर देखें तो वहाँ पर वर्क दन कितना है वहाँ पर है वर्क दन इस इक्वल्स टू F2 into X2 F1 को हम बड़े आराम से लिख सकते है डेल्टा P into A1 बड़े बागे तो X1 है F2 को हम लिख सकते है वही डेल्टा P into A2 into X2 I hope बड़े बाट आपको समझ में आगए होगी तो ऐसा नहीं बड़े आपका कोई energy conservation बगर का violation हो ऐसा नहीं है जितना आप बड़े इस पर वर्क दन positive करोगे उतनी ही यहाँ पर कोई object अगर रखी होगी तो उसकी potential energy बड़ेगी को हम किसी example से भी देख लेंगे लिए आप ऐसा मान सकते हो किसी प्रकारप में energy conservation को violation नहीं है आपने energy create नहीं की है आपने energy नहीं बड़ाई है आपने यह सरफ और सरफ force को बड़ाई है आपने बड़ा सरफ force को बड़ाई है एनर्जी को बढ़ाने वाला काम बढ़ा हमसे नहीं हो पायागा, ठीक है? आगे चलिए बच्चों, इस बात को हमें एक सवाल से देखते हैं, एक अच्छे से बढ़ा सवाल से देखते हैं, सवाल इस तरह से बढ़ा, बढ़ा, हमारे पास ये एक हाइड्रोलिक लिफ्ट का अरेंजमेंट है, जिसके अंदर ये वाला जो एरिया है, ये काफी कम है, बढ़ा, लेट से बिससे जीरो पॉइंट, 0.02 मिटर स्कॉर, ये वाला आपका A1, ये वाला एरिया वाला, अच्छा खासा बड़ा है इसके मकाबले, प्लेट फोर मेटर स्कॉल यहां बैडब कोई प्लेट फॉर्म है यहां बैड़ा कोई प्लेट फोर्म है उस प्लेट फोर्म के नीचे आपका वाटर पड़ा है वार्टर पार दॉट अब मैंने क्या किया कि इस प्लेटफोर्म के ऊपर बड़ा कोई कार खड़ी का रखिए कार का जो मास है वो 800 केजी है उससे लिफ्ट अप करना है उससे लिफ्ट अप करना है तो मुझे यहाँ पर कितना फोर्स लगाना पड़ेगा कितना फोर्स लगाँ बड़ा यह क्योशन मारके कितना फोर्स लगाँ टू श्लोली लिफ्ट अप कार को धीरे धीरे उठाने के लिए कितना फोर्स लगाँ इस कार को धीरे धीरे उपर उठाने के लिए एट थाउजन न्यूटन तो अफोर्स जो प्लैंक होगा वो उपर की तरफ पुश करेगा किसे ने किसी फोर्स बड़ा लेट्स देट इस एफ टू और उसकी वैल्यू भी बड़ा कितने हो लिजी एट थाउजन न्यूटन स्लोली लिफ्ट करना है इसलिए उपर का फोर्स बड़ाबर निचे का फोर्स एक्सलेरेशन जीरो नेगलिजिबल गलॉस्टे से बड़ा कार उपर के तरफ लिफ्ट हो जाएगी इसका मतलब इसका मतलब इस पॉइंट पर आपको 8,000 न्यूटन फोर्स बड़ाना है यह वाला फोर्स और यह वाला फोर्स बड़ाबर नहीं है लेकिन इस वाले पॉइंट पर जो चेंजिन प्रेशर हो और इस वाले पॉइंट पर प्रेशर होगा F upon area that is 0.02 should be equal to वहाँ पर 8,000 newton बड़ा पास्कल स्लो लगा है कि जितना pressure वहाँ पर change चाहिए उतना pressure change यहाँ पर चाहिए तो that is 8,000 upon बड़ा वहाँ पर area है 4 meter square cancel जाएगा force की value है जाएगे 2,000 into 0.02 यह बड़ा गया that comes out to be 40 kg सिर्फ और सिर्फ 40 kg नहीं बड़ा 14 newton that comes out to be 40 newton 40 newton का force लगा कर आप यह 800 kg की जो बड़ा कार है उसको उठा सकते हो कोई देखत नहीं लिए बड़ा obvious बात है कि उसको थोड़ा सा उठाने के लिए आप कोया पर बहुत ज़ादा displace करना पड़ेगा वो अलग बात है लिए इतना तय है कि आप सिर्फ 40 newton का force लगा कर उस car को उठा सकते हो उस car को pull कर सकते हो उपर की तरफ fair enough हाँ एक बात और माल लो की इस car को मुझे 10 cm उपर ले जाना है माल बड़ा लेट से 0.1 मीटर उपर ले जाना है तो मुझे कितना वर्टम करना पड़ेगा बड़ा obvious बात है कि यह अगर 0.1 मीटर उपर जाएगा तो बड़ा यह वाला volume कितना होगा यह वाला volume होगा 4 into 0.1 ठीक है तो यह कितना नीच आएगा let's say x नीच आएगा तो यह वाला volume और यह वाला volume से मोना ची यह वाला volume कितना है यह वाला volume है बड़ा 0.02 into x it should be equal to बड़ा that is 4 into 0.1 बड़ा यहां से मेरे पास आगे x is equals to 40 upon 2 बड़ा that comes out with 20 meter बड़ा अगब कैलकोशन जोगो चेक कर लेगा इसको 20 meter नीची ले क्या होगे तब जाके बड़ा 10 cm ऊपर जाएगा इतना बड़ा फरक है और of course इसको 20 meter लाने की नीची लाने के लिए इस external agent की द्वारा कितना over done होगा इसका over done होगा force force है बड़ा कितना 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 है था 40 newton और तुन्हें displace किया है नीचे की तरफ कितना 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 20 meter और तुन्हें बड़ा of course कितना सारा work done कर दिया है 800 J जितना तुन्हें work done किया होगा इसकी potential energy exactly उतनी बड़ी होगी तो हास है इसकी potential energy बढ़नी चाहिए MGH mass है 800 G है 10 और height कितनी है 0.1 that also comes out to be 800 J तो आपने कोई energy of energy creative rate नहीं किया है आपका जो work done है आपने जितना work done किया उतनी ही बड़ा सकार की potential energy बड़ी है ना कम ना ज़ादा तो यह ना सूचे कि हमने कम force से ज़ादा work done किया है आपका force बढ़ कर ज़ादा हो गया वो सही बात है वो किसी भी hydraulic lift के अंदर किसी भी hydraulic brake के अंदर ऐसा तो हो गए होगा वोगि आपने जो force लगा है वो कम area पर लगा और जहाँ पर वो force हमने execute किया जहाँ पर हमें force चाहिए था वहाँ पर area ज़ादा हो गया तो वही बढ़ा force भी ज़ादा हो गया लगिन force ज़ादा हुआ है work done ज़ादा नहीं हुआ है work done बढ़ा उतना ही हुआ है जाद जेतना आपने किया है I hope it's fair enough यह वाले बात बढ़ा समझ में तो आएगे होगी इस पर बढ़ा कभी ने कभी बढ़ा आएटी वाले पूछ सकते है इवन इस पर तो comprehension path की बाते बन सकते है जैसी बाते मैंने पूछी है more or less बढ़ा वैसी बाते आपसे भी IIT वाले पूछ सकते है अच्छा सवाल बन सकता है इस पर बढ़िया तगड़ा सवाल बन सकता है आगे चले बच्छों